यूपी में फिरोजबाद के सिरसा गंज से स्पी विधायक हरियोम यादव को प्रशासन ने वोट डालने की इजाज़त नहीं दी है उनके बारे में भी आपको बताते हैं हत्या की कोशिश के केस में हरियोम यादव 5 मार्ट से जेल में बंद है ये मामला 2014 का है 5 मार्ट से वोट जेल में बंद है और प्रशासन ने उन्हें वोट डालने की इजाज़त नहीं दी है उनपर आरोप है कि जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव में हरियोम यादव और उनके बेटे विजे यादव ने विमल यादव नाम के शसक्त को पीता था हत्या के प्रशास का मुकदमा उन पर दर्ज है और उसी के चलते वो जेल में बंद है उसी मामले में हत्या की कोशिश में हरियो म्यादव जेल में बंद है और आज वोट नहीं डाल पाएंगे हरियो म्यादव